Hello everybody, myself Dr.Kuldeep Kaur और आज आपको पता है कि मैं चार्ज पढ़ा रही हूँ Crpc में सेक्शन 221 टू 224। आप इससे चार्ज को दो पार्ट्स में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, पार्ट वन, पार्ट टू। मेरी एक हम्बल रिक्वेस्ट है आप सबसे कि जब भी आप वीडियो को देखें तो आप अंत तक वीडियो को देखें, क्योंकि जब आप अंत तक देखेंगे पूरी नॉलेज आपको तभी मिल पाएगी। आधा अधूरा जो नॉलेज होता है वो हमेशा खतरनाक होता है। तो नॉलेज तब पूरी होगी जब आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेंगे, तब आपको समझ में आएगा। और मैं चाहती हूँ कि आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर उस क्वेश्चन को लिखें, मैं आपके क्वेश्चन का जवाब ज़रूर दूंगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं आपको Crpc में criminal procedure code 1973 में एक चैप्टर की मैंने शुरुआत की है, चार्ज। दो पार्ट उसके ऑलरेडी पढ़ाए जा चुके हैं। आज चार्ज का लास्ट पार्ट पढ़ाया जा रहा है। कहाँ से सेक्शन शुरू है? 221 टू 224। सेक्शन 221 क्या कहता है पहले आपको बता दें। Where it is doubtful what offence has been committed. इसका मतलब जहां इस बारे में संदेह है कि कौन सा अपराध किया गया है। देखिए यहाँ पर कह रहा है कि डाउट है कि समझ में नहीं आ रहा है कि अभियुक्त ने कौन सा अपराध किया है। तो ये जो सेक्शन है सेक्शन 221, ये सेक्शन किसका एक्सेप्शन प्रेजेंट कर रहा है? 218 का। 218 मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ कि 218 का ये अपवाद प्रस्तुत कर रहा है। आप इसको पार्ट 2 में देख सकते हैं। जब इस बारे में संदेह हो कि अभियुक्त ने कौन सा निश्चित अपराध किया है, अभियुक्त के विरुद्ध सभी आरोप लगाए जा सकते हैं। इसका मतलब कि डाउटफुल है कि अभियुक्त ने कौन सा अपराध किया है तो उसके ऊपर सभी चार्जेस लगाए जा सकते हैं जो उसके द्वारा होने की संभावना है, पॉसिबिलिटी है कि उसने किया है या ऐसा करा होगा, या उनमें से कुछ आरोपों का एक साथ विचारण किया जाएगा, या तो सभी चार्जेस को अलग-अलग फ्रेम करेंगे या सारे आरोपों को एक साथ ज्वाइंट मिलाकर ट्रायल शुरू करेंगे। देखिए अभियुक्त द्वारा किए गए अपराध का स्वरूप ऐसा हो जिसके आधार पे कहना कठिन हो कि उसने इस अपराध से मिलते-जुलते अपराधों में से कौन सा निश्चित अपराध किया है। इसका मतलब नेचर ऑफ ऑफेंस कैसा है, ऐसा है कि ये कहना मुश्किल हो पा रहा है कि कौन सा उसने अपराध किया है। तो ऐसी स्थिति में न्यायालय क्या करेगा कि वो तय करेगा कि आरोपों को वो अलग-अलग विचारण करेगा या सारे अपराधों को मिलाकर एक ही में आरोप तय करेगा। तो उदाहरण के लिए मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे एक व्यक्ति कोई चोरी की संपत्ति खरीदे, चोरी का संपत्ति खरीद रहा है, चोरी की संपत्ति छल के द्वारा प्राप्त कर रहा है या आपराधिक न्यासभंग कर रहा है, या फिर चोरी की संपत्ति से क्या कर रहा है, कपट के द्वारा कुछ इस तरह से हासिल कर रहा है। तो यहाँ पर वो क्या कर सकता है न्यायालय, इन सभी अपराधों का स्वरूप क्या है, अलग-अलग है, सभी को क्या कर सकता है, सभी का आरोपों को एक साथ मिला सकता है या सबका आरोप अलग-अलग तय कर सकता है। तो ये न्यायालय के ऊपर डिपेंड होगा कि वो क्या करेगा, न्यायालय को जैसा उचित लगेगा वो ऐसा करेगा। मैंने ऑलरेडी बताया कि 221 क्या है, 218 का अपवाद प्रेजेंट कर रहा है।
अभी मैंने आपको 221 पढ़ाया, अब मैं आपको सेक्शन 222 डिस्कस कर रही हूँ। When offence proved included in offence charge, जब वह अपराध जो साबित हुआ है आरोपित अपराध के अंतर्गत आ आता है, गंभीर अपराध तथा उसकी विशिष्टियों से व्युत्पन्न लघु अपराध सजातीय अपराध होने चाहिए। इसका मतलब जो चार्जेस लगाए गए हैं ऑफेंस के, उससे मिलते जुलते ऑफेंस होने चाहिए। उससे मिलते जुलते क्या मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए अगर चोरी का अपराध लगाया कि चोरी इसने की थी तो उस चोरी और किस तरीके से की थी कि चोरी का संपत्ति खरीदी, छल के द्वारा हासिल किया, कपट के द्वारा हासिल किया, जो 221 में बताया। मतलब छोटे, अब यहाँ पर सेक्शन 222 अगर कहता है कि अगर कोई आरोप का नहीं फ्रेम हो पा रहा है तो भी उसे टेक्निकल छूट नहीं मिलनी चाहिए, उसे फ़ायदा नहीं मिलना चाहिए अभियुक्त को इस बात का। किस तरीके से हम करेंगे कि यदि किसी अभियुक्त के विरुद्ध आईपीसी की धारा 307 के अपराध का आरोप है तो आईपीसी की धारा 326 के अधीन दोष सिद्ध नहीं किया जाएगा। मान लीजिए अगर 307 के अधीन उस पर आरोप लगाया गया है तो 326 के अधीन दोष सिद्ध नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि धारा 326 के अपराध को धारा 307 के संदर्भ में उसका छोटा अपराध नहीं माना जा सकता है। इसका मतलब क्या है कि 326 का जो अपराध है 307 के संदर्भ में उसका छोटा अपराध नहीं माना जा सकता है। क्या कहना चाह रहा है कि यहाँ माइनर ऑफेंस को एक्चुअली डिफाइन ही नहीं किया गया है। तो समान अर्थ क्या निकाला जाना चाहिए? समान अर्थ ये निकालना चाहिए कि टेक्निकल वे में इसका अर्थ निकालना चाहिए। इसका मतलब छोटे अपराध का आरोप है तो उसे अपराध के सजा सजाती गंभीरतम अपराध के लिए दोष सिद्ध नहीं किया जाएगा। मतलब अगर किसी पर माइनर चार्ज लगा है तो हम उसे किसी गंभीर अपराध का उस पर ना आरोप लगाएँगे और ना उस आरोप में हम उसको दोष सिद्ध करेंगे। इसका मतलब क्या है कि जो चार्ज उस पर लगाया गया है उसी चार्ज का विचरण होना चाहिए, उसी चार्ज के बारे से, से उसे दोष सिद्ध किया जाएगा। अगर कोई व्यक्ति गंभीर प्रकृति का अपराध नहीं कर रहा है, छोटे अपराध का उस पर आरोप लगाया गया है तो उसी अपराध में उसको सजा मिले, ना कि गंभीर आरोप में उसको सजा मिलनी चाहिए। धारा ये हमें बताती है कि टेक्निकल फायदा नहीं मिलना चाहिए अभियुक्त को, जो अपराध साबित, जो आरोप तय हो जाए उसी के संदर्भ में उसको सजा दी जाएगी। अभी 221 पढ़ाया, 22 पढ़ाया, अब 23। When person may be charge jointly, जिन व्यक्तियों, किन व्यक्तियों पर संयुक्त रूप से आरोप लगाया जा सकेगा। देखिए आपको कुछ चीज़ें मैं क्लियर कर रही हूँ, आपने देखा होगा मैंने इसको दो पार्ट्स में बांट रखा है, दो इधर एक कुछ लिखा हुआ कुछ इधर। पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। धारा 219 से 222 एक ही व्यक्ति के एक ही विचारण के उसके विभिन्न आरोपों के से संबंधित है। इसका मतलब जो सेक्शन 219 से 22 तक है उसमें एक ही पर्सन है, एक व्यक्ति ए है और इसके ऊपर अलग-अलग तरीके के आरोप हैं, अलग अलग तरीके के, चोरी का भी आरोप है, चो, चोरी की संपत्ति का मिसयूज भी किया है, फ्रॉड के द्वारा हासिल किया, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया, मिस अप्रोप्रिएशन किया, एक ही व्यक्ति है, इसके ऊपर अलग अलग क्या किए गए हैं, आरोप लगाए गए हैं। तो इसका ट्रायल एक साथ किया जाए 219 से लेके 22 तक, एक ही व्यक्ति के एक ही विचारण के उसके विभिन्न आरोपों से संबंधित है कि मतलब एक पर्सन है उसके ऊपर ट्रायल एक ही हो, सारे आरोपों को क्या कर दें हम, ज्वाइंट कर दें। इसको क्या कहेंगे, joinder ऑफ चार्जेस। यहाँ पे आप समझ गए होंगे मेरे कहने का मतलब कि पर्सन एक है, उसके ऊपर अलग-अलग तरीके के चार्जेस लगे हुए हैं और सारे चार्जेस को हमने क्या कर लिया है, ज्वाइंट कर लिया, एक साथ मिला लिया है। और इसको हम क्या कहेंगे, जब सारे चार्जेस को एक साथ मिला लेंगे, joinder ऑफ चार्जेस, और हम उसका ट्रायल शुरू करेंगे। यहाँ मतलब ध्यान देने योग्य है, 219 से 22 तक एक ही पर्सन होता है। अब आइए 223 में, धारा 223 में एक से अधिक व्यक्तियों के विरुद्ध एक ही विचारण में आरोपों के संयोजन संबंधी प्रोविजन दिए गए। इसका मतलब यहाँ पर एक से ज़्यादा पर्सन है, इसका मतलब एक से ज़्यादा पर्सन क्या है, ए बी सी डी, ये चार पर्सन हैं और चारों लोगों के हम क्या करें, चारों लोगों का एक ही विचारण में क्या करें कि हम ज्वाइंट कर लें चार्जेस। हम ज्वाइंट का मतलब चार्जेस क्या होता है, इनके ऊपर चार्जेस लगे हुए हैं तो हम क्या कर लें, उसको चार्जेस को ज्वाइंट कर लें और सबका ट्रायल एक साथ शुरू करें। ये कहता है 223। यहाँ पर एक से ज़्यादा पर्सन है, उनको भी हम क्या कर सकते हैं, सारे चार्जेस को एक साथ मिलाकर ट्रायल शुरू कर सकते हैं, 223 बताता है। और 219 से 22 तक केवल एक पर्सन की बात करता है। आपको ध्यान देना है कि 219 से 22 तक में एक पर्सन क्या कर रहा है, एक पर्सन के ऊपर अलग-अलग तरह के चार्जेस थे और हम उसी का क्या कर रहे थे, ट्रायल कर रहे थे। 223 में एक से ज़्यादा पर्सन है और सारे चार्जेस को मिलाकर एक साथ ट्रायल शुरू किया जा रहा है। धारा 218 अपवाद प्रेजेंट कर रही है। क्या अपवाद प्रेजेंट कर रही है? प्रत्येक अपराध का पृथक रूप से आरोप तथा विचारण किया जाना चाहिए। दो, दो सौ अट्ठारह इसका एक्सेप्शन दे रही है कि जितने भी आरोप हों, हम उन सबको क्या करें, सेपरेट, हर अपराध का हम क्या करें, अलग-अलग आरोप बनाएं। मतलब जितने भी एक व्यक्ति ने अपराध किए सबके हम चार्जेस अलग-अलग बनाएं और सबका ट्रायल करेंगे। ये इसका एक्सेप्शन बता रही है 218 का। अब आपको 224 बता रहे हैं, withdrawal of remaining charges of conviction on one of several charges. कई आरोपों में से एक के लिए दोष सिद्ध पर शेष आरोपों को वापस लेना। इसका मतलब कई आरोप लगाए गए थे लेकिन केवल एक आरोप ही क्या हो चुका है, साबित हुआ है, तो बाकी सभी आरोप वापस ले लिए जाएंगे। यही सेक्शन 224 बता रहा है। अब इसको आगे और बताते हैं। न्यायालय किसी आरोप या आरोपों की जांच या विचारण, जांच या विचारण को क्या कहते हैं, इंक्वायरी और ट्रायल को स्थगित रख सकता है अथवा यदि इन आरोपों में से किसी के लिए अभियुक्त की दोष सिद्धि हुई हो तो ऐसी दशा में परिवादी या अभियोजक न्यायालय की अनुमति से शेष आरोपों को वापस ले सकता है। इसका मतलब जो आरोप तय हुआ था, केवल उस पर उसी आरोप को क्या करेंगे, उसी के आधार पे उसे सजा दी जाएगी, दोष सिद्धि उसी के आधार पे दी जाएगी। जो आरोप वापस ले लिए गए हैं, उन आरोपों से उसे दोषमुक्त कर दिया जाएगा। इसका मतलब और भी इंटरप्रिटेट करें, जो आरोप वापस लिए गए हैं अभियुक्त दोषमुक्त माना जाएगा। मतलब जो आरोप वापस ले लिए कोर्ट ने, उसके लिए अभियुक्त क्या है, दोषमुक्त, पूरी तरीके से उसे छोड़ दिया जाएगा। जिन आरोपों को वापस नहीं लिया गया है उसमें दोषमुक्त नहीं माना जाएगा। जो चार्जेस कोर्ट वापस नहीं ले रहा है उनके लिए वो क्या माना जाएगा, उसे दो, दोषमुक्त नहीं माना जाएगा। जो आरोप वापस लेगा उसी के लिए वो दोषमुक्त माना जाएगा। जिनको वापस नहीं ले पा रहा है अभी कोर्ट, तो उसके लिए वो छोड़ा नहीं जाएगा। आरोप वापस लेने का अर्थ भी मैं आपको बता दूं, प्रकरण समाप्त कर दिया गया है और अब आगे की कार्रवाई त्याग दी गई है। आगे की कार्रवाई त्याग दी का मतलब जो प्रोसीडिंग है वो वेव कर दी गई, अब आगे कोई प्रोसीडिंग सब नहीं की जाएगी। इसका मतलब जो आरोप वापस ले चुका है उसके लिए वो दोषमुक्त है और जिन आरोपों को वापस नहीं लिया गया है उसके लिए क्या किया जाएगा, दोष सिद्धि उसे दी जा सकती है। दोष सिद्धि अपास्त कर दी जाती है तो न्यायालय ऐसे वापस लिए गए आदेश या आरोपों की जांच या विचारण के आगे की कार्रवाई कर सकेगा। अगर मान लीजिए सेट असाइड कर दी गई तो न्यायालय क्या करेगा, जितने भी आदेश या आरोपों की जांच या विचारण है न्यायालय क्या करेगा, आगे प्रोसीडिंग कर सकेगा। आपने देखा कि मैंने आपको सेक्शन 221 से लेकर 24 तक joinder ऑफ चार्जेस पढ़ाए। आपको अगर आप मेरे पहले वीडियो से बने हुए हैं तो मैं आपको बता दूं, जब भी आप इस वीडियो को देखें तो सबसे पहले चार्जेस का पार्ट वन, पार्ट टू और उससे पहले चार्जेस के ऊपर डेफिनेशन क्लॉज में चार्जेस को डिफाइन किया गया था वो भी देखें, क्योंकि जब आप सीरीज से देखेंगे तभी आपको ये थर्ड वीडियो समझ में आएगा। प्लीज़ आप, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि थर्ड वीडियो आप तभी देखिएगा जब आप फर्स्ट और सेकेंड वीडियो देख चुके देख चुके हो, तो ही आपको सेक्शन 221 से लेकर 224 तक समझ में आएगा। एक चीज़ आपसे और कहना चाहते हैं कि कभी भी वीडियो को बीच में मत छोड़िए, पूरा वीडियो अंत तक देखिए, तभी नॉलेज आपकी पूरी होगी, क्योंकि जब आधी चीज़ आप सुनेंगे तो वो टॉपिक आपके क्लियर नहीं होता है। तो एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि टॉपिक को हमेशा पूरा सुनिए। अगर आपको मेरी बातें पसंद आती हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। और एक बात फिर कहना चाहते हैं कि ज्ञान की गंगा बहाते चलो, चैनल को क्या करिए, शेयर करते चलिए, ताकि और लोगों को भी बहुत आसानी से समझ में आ सके। तो आज आपको जो Crpc के टॉपिक पढ़ा रहे हैं, अगर आपको कुछ उसमें क्वेश्चंस हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर उस कमेंट में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। और जो मैं बोल रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंपॉर्टेंट बातें लिखी रहती हैं। Thank you.